ओम्श्री महाप्रग्य गुरवीरा महा जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पन्दन उस महाप्रग्य को वंदन सत्य अहिंसा अने कांत को अर्पित जिसका तन्मन उस महाप्रग्य को वंदन जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पन्दन उस महाप्रग्य को वंदन जब तक चेतना बश्पन की रहती है तब तक प्रे अच्छा लगता है श्रे अच्छा नहीं लगता एक कारण को है अज्ञान बश्पन बश्पन एक अवस्था का बश्पन होता है और एक अज्ञान का बश्पन होता है ज्ञान का भी बश्पन होता है जिसका अज्ञान वह छोटा है वे बच्पन है चाए नबबे वरस का सो वरस का हो गया तो भी वे बच्चा है ज्यान का विकास नहीं हुआ दुस्वे कालिक शुत्र में ठीक कहा गया कि अन्नानी तिंकाही किंवा नाही सी से पावगम अज्यानी क्या करेगा वे नहीं जानता कि श्रे क्या है और पाप क्या है वे क्या करेगा जो जानता ही नहीं है पहली बात हैं हमें ज्ञान होना चाहिए कि प्रे क्या है श्रे क्या है पदार्ज के प्रती जो एक मोह है वे है प्रे प्रियता प्रियता है हम प्रियता की बात करें तो बहुत सारे हमारे कारी एक सामाजिक प्राणी के कारी प्रियता के आधार पर चलते हैं पर स्थे की बात नहीं सोचता प्रियता धन प्री है पदार प्री है बस्तों में प्री है प्री है इस आधार पर बहुत सारा ब्योभार चलता है लड़की की साधी हो रही थी बारात आई हुई थी साधी हो गई दहेज भी दे दिया जाने की तयारी थी तो कन्या का पिता बोला बड़ी कषिनाई है लड़की भी देनी होती है और साथ में दहेज भी देना होता है हमारे साभने कितनी कषिनाई है दोनों को देना होता है तब वैबर का पिता बोला कि सेथ साभ कोई बात नहीं इतनी कषिनाई क्यों करते है दहित दे दीजिए लड़की को आप अपने पास रख लीजिए समश्या का समाधार ने धन प्रिय है एक नंबर में प्रिय धन तो बस धन दे दो लड़की को कोई चिंता की बात ने अपने पास रख़वा बिले प्रियता के आधार पर भहुत सारे व्यवहार चलते हैं और वे व्यवहार भहुत समश्या भी पेदा करते हैं कथो अपनिशद में भहुत सुन्दर कहा गया कि स्रेयस्ते प्रेयस्ते दो एतर स्रेय और प्रेय सम परित्य विविनक्त धीर हैं जो धीर आदमी है वह दोनों का विवेक करता है विवेचन करता है और विवेक के बाद वह स्रेय का वरन करता है और जो एक विवेक शील आदमी नहीं है धीर नहीं है वह आदमी योगक सेम ब्रिनीते वह योगक सेम की चंता में रहता है योगक सेम का मुझे जो नहीं मिला वह पदार्थ मिलना चाहिए योग और क्षेम जो मिला है वह सुरक्षित रहना चाहिए पहली बात तो है कि मिलना चाहिए दूसरी बात सुरक्षित रहना चाहिए इस चंता में इस उधेर बुन में रहता है यह कठ उपनिशत का एक सुन्धर प्रशंग है स्ट्रेई और प्रे का एक बीवेशन बड़ा महत्वपूर्ण है और जब तक व्यक्ति इंद्रियों की चेतना में जीता है तब तक प्रे के पीछे दोड़ता है इंद्रिय चेतना अच्छा सब्द भी उसको चाहिए इंडिये चेटना में जीने वाले व्यक्ति को सब के पीछे भी डोड़ता है रूप के पीछे भी डोड़ता है एक लड़की जा रही थी लड़का युवक मिला और बोला कि तुम बहुत सुन्दर हो क्या मुझसे प्रेम करोगी लड़की बड़ी होश्यार की बॉली कि तुम मुझे क्या सुन्दर कहते हो सुन्दर देखना हो तो मेरे पीछे मेरी बेहन आ रही है उसको देखो उसको छोड़ जिया उधर दोड़ा रूप के पीछे दोड़ा उधर दोड़ा और आदा किलोमेटर गया और देखा तो वे तो बड़ी थी तो बुला कि आगे तुमारी बेहन जा रही है कहां तो तुम क्यों आयो यहां कुछने का तुम बड़ी सुन्दर हो अरे सुन्दर देखने हो तो वहां जाओ मेरी चोटी मेन आगे जा रही है तो फिर उधर दोड़ा नवे मिली नवे मिली बीच में डोड़ता रहा आज मी सब्द के पीछे भी डोड़ता है रूप के पीछे भी डोड़ता है गंद के पीछे भी डोड़ता है बहुत सारे ऐसे पसु हैं पस्क्री हैं जो गंद के पीछे डोड़ते रस के पीशे डोड़ता है वोजन के पीशे हम लोग लादनों में थे पुझे गुर्देव विराजदे थे जैनुविस भार्टी में नेमी चंजी पीतलिया जो मेवार के या बैंगलोर के कहीं थे और जिनको हम बारे माशिया कहते हैं बारे मेना आचारी वर की सिवाँ में रहने वाले थे दो बेक्ती ऐसे थे ताराचंजी पुगलिया और नेमी चंजी पितलिया जो बारे माशिया कहला थे बारे मेना बस उनका घर वही आचारी वर की उपास ना में था एक दिन गए मिवार गए वापस आई मैंने पूशा कि क्यों गए दो दिन में वापस आगे गए क्यों कि दो लड़ू खाने के लिए वे तो संबन्द की बात है पर उनका उत्तर बड़ा अच्छा था कि और क्या इतना अस्रम किया और महां जाकर कोई सादी में जाना था दो लड़ू खाकर आगे वज़ आदमी रस के पीछे भी जाता है संबन्नों को निभाना था इसलिए कि पर फिर भी दो लड़ू की बात तो सामने आ जाती है और भी पता नहीं रस के पीछे आदमी कितना दोड़ता है कहां कहां चला जाता है और भोजन के पीछे तो बहुत है इसलिए आज के अच्छे वीचार कों ने लिखा है कि रसोई बनाती है ब्रक्तित का निर्मान रसोई से बहुत जुडा हुआ है कि ब्रक्तित कैसा बनेगा बहुत निर्भर है रसोई पर जीप पर स्वाद पर बहुत कुछ निर्वद है और वही श्पर्ष की बात है तो इंड्रियों की चेतना में जीने वाला इंड्रिय जगत में जीने वाला व्यक्ती प्रे का वरन करता है प्रिय लगना चाहिए बस इसके आगे क्या होता है परियनाम नहीं देखता कि प्रियता का परियनाम क्या होगा आज की एक बड़ी जठील समश्या है ये प्रेम विवाह की थोड़ा सा संपर्क होता है और प्रेम विवाह कर लेते हैं मैंने तो देखा ऐसे तो पता नहीं दुनिया में बहुत होता है पर हमारे आज़ पास में जितना देखा उसका पहिणाम अच्छा नहीं आ रहा है एक वार बावावेस में कर लेते हैं अपरिशित के साथ भी कर लेते हैं ने कोई पता ने कोई ठिकाना जानते नहीं है कर लेते हैं और अखिर में निर्वा होना बड़ा मुश्किल हो जाता है तो ये इंड्रिय जगत का काम है प्रियता और आदमी प्रियता के साथ व्यवहार करता है एक रोगी है पाचन तंत्र कमजोर है उसे गरिष्ट चीज नहीं खानी चाहिए फिर भी खान लेता है क्यों खाता है कि इंड्रियों की प्रियता है प्रियता का व्यवहार है इसके खान लेता है बाद में प्रस्ताता भी है का अच्छा नहीं किया बिमार हो गया क्या करें एक प्रसंग ऐसा बना कि एक बैद्य था और बैद्य के पास दो ब्यक्ति बैठे थे बैद्य ने एक ब्यक्ति की नाड़ी देखी और कहा कि बही तुम्हारे कोई खास बिमारी नहीं है थोड़ा गरिष्ट बोजन करो अभी सर्दी का मोसम है मेथी के लड़ू खाओ गून के लड़ू खाओ ऐसे गरिष्ट बोजन करो तुम ठीक हो जाओगे अब दूसरे विक्ति की बारी आई उसके नाड़ी देखी देखकर कहा कि तुम हलका बोजन करो गरिष्ट चीजे मत खाओ मिठाई मत खाओ तली हुई चीजे मत खाओ मुझे मत खाओ मलाई मत खाओ मक्कन मत खाओ रूखे फापरे और उबली हुई सबजी खाओ वे बोजन बेदी आपके यहां भी पक्षपाट है इतना पक्षपाट पहले विक्षी को तो कहा कि लड़ू खाओ यह चीजें खाओ मुझे कहते हो कुछ भी मत खाओ इतना बड़ा पक्षपाट वे दे बोला तो समझता नहीं है वे दुर्बल है और दुर्बलता के कारण बिमारी हो रही और कोई बिमारी नहीं है पुष्ट भोजन करेगा गरिष्ट भोजन तो ठीक हो जाएगा तुमने इतना खा लिया पहले कि खाकर बिमार बने हो तुम्हारे खाने की बिमारी है इतना ज़्यादा खाया है कि तुम्हारा कोलेस्टोल भी बढ़ गया है नाड़ी भी बड़ी तेज हो गई है और हाज़ पर भी असर आःओ है इस तरवी भी बढ़ रही है इसलिए तुम कम खाओ अब बैद्रिका निरनाई था हित के आधार पर उस बैद्रिका निरनाई था प्रियता के आधार पर कि मुझे मनाई करें पक्षपाद कर रही है ये प्रियता और हित इन दोनों के आधार पर हमारे बहुत सारे मिलने होते हैं किन्त जो धीर पूरुश है वे स्रे को प्राथमिक्ता देता है प्रे को गौन करता है धीर धीर वे होता है कि जिसमें मनोबल होता है जिसका मन नियंतन में होता है, इंद्रिया नियंतन में होती है। वह पुरुष धीर कहलाता है। नियामी का शक्ती धृती. हमारे मन का नियमन करने वाली शक्ती है हमारी धृती. और जिसमें धृती होती है वह धीर पुरुश होता है धीर आद्मी वह बिचलित नहीं होता वह इंद्रियों के मध्यम से कोई गलत काम नहीं करता धीर है बहुत बड़ा होता है वह व्यक्ति जो धीर होता है धीर का मतलब हो गया तातपरिये में यह अर्थ हो गया कि जो इंद इंडिये चेतना के जगत में प्रवेश कर चुका, दोनों का मिरने अलेग होता है, अलेग अलेग मिरने, जब पुरोहित घरवार को छोड़कर दिख्षित हो रहा है, तब रजानी शूचा के पुरोहित, उसकी पत्नी, उसके दोनों पुत्र, पूरा परिवार दिख्षित हो रहा है, मुनी दिख्षा ले रहा है, पीछे कोई नहीं है, तो जहां परिवार में कोई नहीं होता, वह संपत्ती रज्ज की होती है, राजा का सारा ज्जान प्रियता की ओड़ जा रहा था, क्या संपत्ती राज की होती है, आदेश दिया, क्या पुरोहित की सारी संपत्ती राज्य बंदार में कोईस में ले आओ, और यहां स्थापित कर, संपत्ती आने लेगी, संपत्ती आ रही है, महराणी गवक्ष में बेखी थी अपने बातायन में, और महराणी ने देखा, कि आज यह इतना धन कहां से आ रहा है, अपने अधिकारियों को बुलाया, बोरा खिर पूछा, अरे क्या हो रहा है, इतना धन कहां से आ रहा है, तो बोला महराणी जी, आपको पता है, कि पुरही जी अपने दिक्सित हो रहे है, मुनी दिक्सा ले रहे है, पुरा परिवार दिक्सा ले रहा है, और उनके पीछे कोई है नहीं, दोनों पुत्र, पती पत्नी, चारों दिक्सा ले रहे है, पीछे कोई नहीं है, तो जो पीछे नहीं होता है, संपत्ती रज्ज की होती है इसलिए महाराजा का आदेश है कि सारी संपत्री ले आओ और खजाने में जमा कर दे महाराणी को बड़ा पटा लगा कि ये क्या एक बेक्टी तो त्याक कर रहा है छोड़ रहा है और हमारे पती महाराजा वह उसको ले रहा है ये तो कोई अच्छा नहीं है महाराणी गई तत्काल महाराजा के पास इसकार के पास महाराणी कमलावती वहां गई जाकर बोली कि महाराज आज आज आप क्या कर रहे हैं वहला क्या कर रहा हूं कुछ नहीं क्या कर रहा हूं कुछ नहीं क्या कर रहे हैं ये क्या आ रहा है धन्या कि ये तो पुरोईत का रह आए तुम जानती नहीं हो तुम्हे क्या पता इसका राजय संचालन का पता नहीं है तुमको हमरा एक कानून है NIEM है कि जहां पीसे कोई संतान नह हो वह सारा धहन राजय का होता है इस ते मैं दहन मंगवा लिया महरा नहीं बोले महराज थोड़ा चिंतन करो कोरा कानून पर मत चलो एक नईतिकता भी होती है बंतासी पुरिशो रायं नसो होई पसंसी यो ये तो आपका बमन किया हुआ धन है आपने ही तो धन दिया था पुरोहिट जी को आपने दिया था ये तो आपका दिया हुआ तो एक बमन हो गई क्या बमन को खाना कभी अच्छा होता है बंतासी पुरिशो रायं नसो होई पसंसी यो ये कोई प्रसंसा के युग बात नहीं है कि जिसको त्याग दिया उसको फिर से लेना अच्छी बात नहीं है महरा राजा को थोड़ा सोसना पड़ा देखा कि आज कौन बोल रही कौन कह रहा है एक ध्धान दिया फिर महरा नहीं बोली कभी कभी स्ट्रियां बड़ी संबोद देने वाली होती है आगम साहिते में तो ऐसा मिलता अनेक वास स्ट्रियों ने अधिर ब्यक्ति को धिर बना दिया और संबोद दे दिया तो महरा नहीं बोली का आप क्या करेंगी का राजा बोला कि धन का क्या करेंगी धन के बिना तो रज्ज का संचालन कैसे होगा रज्ज को धन की जरूरत है जब राजस सो कम आता है और खजाने में धन कम होता है तो राजा की सक्ति कम हो जाती है वे पूरी सक्ति का उपयोग नहीं कर सकता नहीं अच्छी शेना रख सकता नहीं अच्छा निर्मान कर सकता और नहीं प्रजा को सुख दे सकता धन तो जरूरी है और आखिर धन ही तो काम आएगा राजा ने ऐसी बात की जैसे मानो धन ही सब कुछ है सरन देने वाला है यद्ध की धन की अपनी उप्योगिता है पर सब कुछ नहीं है और राजा ने तो ऐसा एक बात कह जी मानो धन ही सब कुछ है महरानी तक एकदम बोली और ऐसी जैसे सैंगी गर्जना की तो महराज आप ध्रम्मे है आप सचाई को नहीं पकड़ रहे है अब जानते हैं एक दिन सब को छोड़ कर जाना है कोई भी आजमी अमर नहीं है अमर रहने वाला नहीं है सब को मरना है आज तो है तो उसके पास है जिस दिन मराख पास में कुछ भी नहीं नहीं कोई साथ में ले जाता महराज धन सब कुछ नहीं है त्रान देने वाला नहीं है जो त्रान देने वाला है उसके और आप ध्यान नहीं दे रहे रदा धर्म की और कम ध्यान देता था जो त्रान है सरने उसकी और आप ध्यान दें उस समय महाराने जो कहा ऐसा महत्वपुन भक्य है कि एकोह धमो नरदेवतानम नविज्य अन्नमिहे किंची महाराज एक धर्म ही त्रान है सरन है और कोई दूसरा त्रान देने वाला सरन देने वाला नहीं है जिस समय आजमी बिलकुल अत्रान होता है बिमारी के कारण अत्रान हो जाता है बिमारी के कारण धन्त्रान नहीं देता हमारे पास बहुत लोगों का आता है कि अब ऐसी बिमारी हो गई कि दुख ही है बन गया दुख पा रहा है छट पटा रहा है एक महिला का जो बड़ी धनी महिला है उसका आया कि लड़का छट पटा रहा है आप अब उसको कुछ बताएं मैंने सुना है ऐसे बड़े बड़े धनी लोग जिनके पास अर्बों अर्बों की संपत्री थी और जब मरण नजदीक आया उस समय हालत ये हुई कि जो जिसके बारे में कुछ नहीं कहना ही अच्छा है ऐसी हालत हमने सुनी है और साक्षा देखने वालों की दोरा सुनी है कि क्या हालत होती है ने धन बचा सकता ने परिवार वाला बचा सकता न डॉक्टर बचा सकता पीड़ा भोगने वाला भोगता है उस समय ऐसी खिती में एक ट्रान दे सकता है तो धर्म दे सकता है उस व्यक्ति को धर्म की बात सुनाओ अनित्य अनुप्रेक्षा का प्रयोग कराओ उस व्यक्ति को सहिस्नुता का मार्ग दिखलाओ कभी सहन करो तुमारी सहन करने की सकति को बढ़ाओ मनोबल को बढ़ाओ ऐसा संबल मिलता है कि एक वार पीड़ा से कराहता हुआ व्यक्ति भी खुशी में आ जाता है जूम उचता है मैंने देखा है कि ऐसे लोगों की स्थिति को अंतिम समय की स्थिति को कि जब उनको कुछ दुख पा रहे थे छट पटा रहे थे रो रहे थे धरम का एक दो संबोद मिला और सारा दुख गायव हो गया अंतिम समय में जब होता है बाले मच्चु मुहम पत्री आज मीं पहले बहुत अहंकार करता है पर जब मृत्यू के मुख में जाने की तैयारी होती है उस समय सारा चिंतन बदल जाता है कुछ एक ब्यक्तियों की एक ब्यक्ति की बात करूँ जो आँखों देखा सच है कि इसी प्रकार की ब्यक्ति थे जो धर्म में रूचे नहीं लेते थे और जब अंतिम समय आया सामने लगा मोत का आभास होने लगा तो गुर्देव से प्रार्षना की कि मुझे दर्षन दे गुर्देव पधारे और बाचित की तो बोला आचारी वर मैंने तो अपने जीवने नहीं किया अब मुझे लगता है कि मैंने बड़ी भूल किये अब जितना समय बचा है आप मेरा उधार कर दे उन्होंने श्लोक भी कहा अचारी वर ने उनको संबोद दिया कुछ सुनाया और फिर उन्होंने प्रहतना की कि आप प्रती दिन मेरे लिए साद्वों को अत्वा साद्वियों को बेजे हैं मुझे धर्म का उपदेश दे हम इस सचाई को समझने का प्रहतन करी कि जब और कोई भी ट्रान नहीं देता नहीं कोई परिवार का आदमी देता नहीं कोई डॉक्टर देता और कटिनाई को भोगता है उस समय ये लगता है कि धर्म की बात सुनता है तो कश्ट भी गायब हो जाता है कम हो जाता है बीदासर के एक ब्यक्ति मूल चंजी दूगड अच्छे स्रावक थे जवस्ता कुसल ब्यक्ति थे कैंसर की बिमारी हो गई बड़ा कश्ट था गुर्दे पधारे दर्सन देने के लिए बीदासर में दर्सन किये और पूछा कि कैसे चल रहा है बोले कि कश्ट तो होता है पर मेरे पास कश्ट की डवा है इलाज है क्या कि जब भी ज़्यादा बेदना होती है आपके गीतों की कैसे चालू कर देता हूँ दो चार मिनिट में बेदना गाए पता ही नहीं कोई कश्ट है ये एक बहुत महत्युकी बात है और इसको मैं बयानिक स्थर पर भी कह सकता हूँ कि सरीर विग्यान के आधार पर इसकी व्यक्षा की जा सकती है कि जब ज़्यादा कश्ट होता है उस समय डॉक्टर इंजेक्षन देते है मार्फियो का इंजेक्षन देते है तो हमारे सरीर में भी एक वैर रसाइन पैदा होता है जिसका नाम है एंडॉर्फीन एंडॉर्फीन नाम का एक रसाइन पेदा होता है जो इंजेक्शन का काम है वही काम इसका काम है कि जब कोई आदमी भक्ती में जाता है बेरग्य की टिब्रता में जाता है सरद्धा की टिब्रता में जाता है और धर्म की बात को ऐसा करता है उस समय व्यक्ति के मस्तिस्क में एंडॉर्शिन नामक एक रसाइन पेदा होता है और वे पेदा होता है तो पीरा गायब हो जाती है ओम श्री महाप्रग्य गुर्वे नमः ओम श्री महाप्रग्य गुर्वे नमः